हिमाचल प्रदेश में भाजपा के भीतर सरकार और संगठनात्मक स्तर पर बदलाव हो रहे हैं और इस बदलाव की अब कहीं ना कहीं हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने भी पुष्टि कर दी है। लेकिन इसके साथ उन्होंने कहा कि बदलाव प्रमुख रूप से उत्तर प्रदेश, पंजाब और उत्तराखंड के चुनाव के बाद हो सकता है। यहाँ पर आपको पहले बताते हैं कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के कौन से वो 11 चेहरे हैं जो इस वक्त कैबिनेट में शामिल हैं। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर सरकार के सबसे पावरफुल मंत्री महेंद्र सिंह, सरकार के दूसरे पावरफुल मंत्री वीरेंद्र कंवर कांगड़ा जिला से राजपूत चेहरा और बड़ा नाम राकेश पठानिया, हमीरपुर लोकसभा से विक्रम ठाकुर के बाद ओबीसी वोट बैंक पर लगातार पकड़ बनाने के लिए सरवीण चौधरी, उसके बाद घुमारवीं से राजेंद्र गर्ग, डॉक्टर राजीव सैजल, सुखराम चौधरी, रामलाल मारकंडा, गोविंद ठाकुर और सुरेश भारद्वाज। ये वो 11 चेहरे हिमाचल प्रदेश सरकार के हैं जो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के साथ प्रदेश का प्रदेश स्तर पर नेतृत्व भाजपा सरकार की तरफ से करते नजर आ रहे हैं। यहाँ पर चर्चा ये है कि हिमाचल प्रदेश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे के बाद अब बड़ा राजनीतिक फेरबदल होना तय हो चुका है। सूत्रों की माने तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की कुर्सी को कोई खतरा फिलहाल नहीं है, लेकिन इसके साथ ही उनके मंत्रिमंडल में बहुत से नाम नए शामिल हो सकते हैं, ऐसा कहा जा सकता है। वहीं प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर भी और संगठन में अन्य महत्वपूर्ण पद जिनमें महामंत्री सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण रहते हैं, उन पदों पर भी बड़े स्तर पर बदलाव की चर्चा होने लगी है। इसके बाद अगर हम बात करें तो संगठन मंत्री पवन राणा को पंजाब का अतिरिक्त प्रभार दे दिया गया है और उनका अधिकतर समय भी पंजाब में ही बीत रहा है क्योंकि वहां पर चुनाव है। ऐसे में संगठन मंत्री के रूप में भी बदलाव देखा जा सकता है। लेकिन यहाँ पर महत्वपूर्ण ये है कि अगर मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं बदला जाएगा तो मंत्री कौन-कौन से बदले जाएंगे और उनके बदलने का कारण क्या रहेगा। लगातार हिमाचल प्रदेश के मंत्रियों के रिपोर्ट कार्ड हाईकमान के पास पहुंच रहे हैं और रिपोर्ट कार्ड के माध्यम से नई रणनीति हाईकमान प्रदेश में भाजपा के लिए बना सकता है और उसी रणनीति के तहत कहा जा सकता है कि हार की गाज किसके ऊपर गिरेगी। एक तरफ जहां मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर और मंत्री वीरेंद्र कंवर ने चुनावी नतीजों में हार की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले ली थी, उसके बाद अब मंत्रिमंडल में बदलाव होगा। ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि बलि का बकरा किसे बनाया जाएगा और इस सवाल को लेकर अब चर्चाएँ गरमाने लगी हैं। हिमाचल प्रदेश में चुनावी साल शुरू हो गया है और अब इस चुनावी साल में हिमाचल प्रदेश में राजनीतिक रूप से बड़े-बड़े बदलाव देखने को मिलेंगे और कांग्रेस पार्टी पर भी लगातार दबाव बना हुआ है। लेकिन भाजपा के ऊपर सबकी निगाहें हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दौरा हिमाचल प्रदेश का हो चुका है। उसके पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा का महत्वपूर्ण भाषण हिमाचल प्रदेश में हार के बाद हुआ था और अब इस कड़ी में महत्वपूर्ण हो जाता है कि वो कौन सा चेहरा है जिसको अब भाजपा का हाईकमान कुर्सी पर नहीं देखना चाहता और जिनके लिए विकल्प ढूंढे जा रहे हैं। अगर वैकल्पिक व्यवस्था की बात करें तो उनके बाद किस चेहरे को यहाँ पर जिम्मेदारी दी जाएगी, ये उससे भी बड़ा सवाल है। अब हम बात करेंगे उन चीजों की जिनके ऊपर लगातार हाईकमान की निगाहें टिकी हुई है और ये माना जा रहा है कि जल्द ही बदलाव इन चारों के रूप में देखने को मिल सकता है। यहाँ पर जिस तरह से ठाकुर महेंद्र सिंह की पिछले कुछ समय से लगातार हिमाचल प्रदेश में स्थिति खराब हुई है, उपचुनावों से लेकर अब तक उनकी सक्रियता में काफी कमी आई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली और उनके साथ हुआ महेंद्र सिंह का संवाद खासा चर्चा में रहा। उसके बाद ठाकुर महेंद्र सिंह अब करसोग में आराम कर रहे हैं, क्योंकि रैली के दौरान उन्हें चक्कर आ गया था और वे गिर गए थे। हालाँकि उससे अगले दिन उन्होंने अपने ठीक होने की जानकारी सोशल मीडिया के माध्यम से साझा की, लेकिन कहीं ना कहीं ठाकुर महेंद्र सिंह को लेकर चिट्ठियां हाईकमान में जरूर है। हालाँकि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के बड़े करीबी मंत्री हिमाचल प्रदेश में महेंद्र सिंह माने जाते हैं। इसके बाद दूसरा नाम जिनके ऊपर इन दिनों निगाहें टिकी हुई है वे हिमाचल प्रदेश के उद्योग मंत्री बिक्रम ठाकुर हैं। बिक्रम ठाकुर को लेकर भी चर्चाओं का बाजार गर्म है कि उनको लेकर भी हाईकमान क्या फैसला लेगा और क्या हाईकमान उन्हें मंत्रिमंडल से हटा देगा। बताते चलें कि हाल ही में चंडीगढ़ में एक मामला हुआ था जिसमें पैसों के लेन देन की बात हुई थी और बिक्रम ठाकुर ने उस समय स्वयं मीडिया में आकर स्पष्ट किया था कि अगर वे इस मामले में कहीं भी संलिप्त पाए जाते हैं तो वे खुद ही राजनीति छोड़ देंगे। उसके बाद उस मामले में कुछ निकल कर तो नहीं आया, लेकिन लगातार हाईकमान में उनके मंत्रिमंडल बदलाव को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्म रहा। इसके बाद तीसरा बड़ा नाम मंत्रिमंडल को लेकर रामलाल मारकंडा का आ रहा है। रामलाल मारकंडा को उनके रिपोर्ट कार्ड के आधार पर बदलने की बात कही जा रही है, लेकिन भाजपा में ये सारी चर्चाएँ लंबे समय से चल रही है, जिस पर अभी तक कोई अमल होता नजर नहीं आया। लेकिन अब चुनावी साल हिमाचल प्रदेश में है, ऐसी स्थिति में अब हाईकमान इन सभी व्यवस्थाओं को लेकर क्या फैसला लेगा, ये बड़ी बात है। इन सब के बीच में कांगड़ा से मंत्री सरवीण चौधरी का नाम भी बदलाव की सूची में माना जा रहा है।
ताजा सूचनाएँ पाँच मंत्रियों को बदलने की लगातार हैं, लेकिन हिमाचल प्रदेश में भाजपा की मौजूदा सरकार में बहुत ज्यादा अनुभवी विधायक भी नहीं हैं। ऐसी स्थिति में अगर पाँच मंत्री हिमाचल प्रदेश की सरकार में बदले जाते हैं तो सबसे बड़ा नाम सुंदरनगर से विधायक राकेश जम्वाल का है, जो मंत्रिमंडल में शामिल हो सकते हैं। इसके अलावा कमलेश कुमारी को मंत्रिमंडल में जगह मिलने की संभावना है और चंबा से विक्रम जरियाल के नाम पर भी मोहर लग सकती है। हालाँकि वहाँ से डिप्टी स्पीकर विधानसभा के हैं और वे भी लगातार मंत्रिमंडल में अपनी दावेदारी जताते रहे। और यहाँ पर एक और नाम डॉक्टर राजीव बिंदल का है, जो कि पिछले लंबे समय से मंत्रिमंडल में स्थान पाने के लिए जद्दोजहद में है। प्रदेश अध्यक्ष भी बने लेकिन टिक नहीं पाए। और अब देखना ये होगा कि जगत प्रकाश नड्डा केंद्र से क्या उनका नाम मंत्रिमंडल में शामिल करते हैं या नहीं। हालाँकि बड़े बदलाव की सूचनाएँ लगातार है। ऐसे में गोविंद ठाकुर, राजेंद्र गर्ग दो ऐसे चेहरे हैं जिनको लेकर भी हाईकमान बड़ा फैसला ले सकता है। लेकिन वैकल्पिक व्यवस्था के चलते कुछ मंत्रियों को जीवन दान भी मिल सकता है, क्योंकि हाल ही में बड़ी हार भाजपा की हिमाचल प्रदेश में हुई है और उसके बाद कदावर चेहरों को आगे लाना हाईकमान की जिम्मेदारी रहेगी, अन्यथा किसी भी तरह का बदलाव पार्टी को नुकसान कर सकता है। वहीं अगर हम संगठन की बात करें तो सुरेश कश्यप मौजूदा समय में पार्टी के अध्यक्ष हैं, लेकिन बतौर अध्यक्ष मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के लिए जिस भूमिका में उन्हें होना चाहिए था, उन्होंने उस भूमिका को बखूबी निभाया। चुनावों में अब संगठन के साथ चलना होता है। ऐसी स्थिति में कहीं ना कहीं सुरेश कश्यप अपने आप को हाईकमान के समक्ष वहाँ पर खड़ा नहीं कर पाए जहाँ पर डॉक्टर राजीव बिंदल और सतपाल सत्ती हैं। अब देखना यह होगा कि चार महामंत्री और एक अध्यक्ष को लेकर क्या निर्णय हाईकमान लेता है। वहीं अब पार्टी का एक पद एक व्यक्ति का सिद्धांत भी हवा होता नजर आ रहा है, क्योंकि अब तो एक व्यक्ति के पास अनेकों पद हो चुके हैं, जिसमें ताजा उदाहरण अगर हम बात करें तो महिला मोर्चा की अध्यक्षा रश्मिधर सूद है। रश्मिधर सूद के अलावा बहुत से चेहरे ऐसे हैं जो सरकार और संगठन में दोहरी भूमिका निभाते नजर आ रहे हैं और जिसके चलते बहुत से अन्य चेहरे जो आगे आकर काम कर सकते हैं वे कहीं पीछे कतार में खड़े नजर आ रहे हैं। अब आपको बताते हैं कि हिमाचल प्रदेश में इस सारी चर्चा को बल कहां से मिला। बल खुद मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने दिया है, जब उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश में पाँच प्रदेशों के चुनावों के बाद सरकार और संगठन में बदलाव देखे जा सकते हैं।
मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि पाँच राज्यों में चुनाव के बाद हिमाचल प्रदेश मंत्रिमंडल में फेरबदल संभव है। इसके अलावा संगठनात्मक स्तर पर भी बदलाव हो सकता है। मुख्यमंत्री ने पत्रकारों से अनौपचारिक बातचीत में कहा कि इस समय हाईकमान का ध्यान उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब और गोवा सहित पाँच राज्यों के चुनावों पर केंद्रित है। अब सवाल ये भी उठता है कि हार की ज़िम्मेदारी खुद मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने ली, प्रदेश अध्यक्ष सुरेश कश्यप ने भी ली और पार्टी के एक वरिष्ठ मंत्री वीरेंद्र कंवर ने भी ली। ऐसे में हाईकमान गाज मंत्रियों के ऊपर गिराकर प्रदेश में भाजपा को कैसे मज़बूत करेगा और अगर इतनी बड़ी संख्या में मंत्रिमंडल में बदलाव होता है तो फिर भाजपा के कार्यकर्ता जो पहले ही उपचुनावों में हार के बाद खुद को ठगा सा महसूस करने लगे हैं, इस मंत्रिमंडल विस्तार के बाद कितनी बड़ी ऊर्जा का संचार उनमें होगा, ये तो आने वाला समय ही तय करेगा।